ओम स्रीगने सायनमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 जुलाई रविवार के राशी फल के बारे में कीह दिन सिंग राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पकोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी कामिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ती के भी अवसर प्राप्त हो सकते है इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साति सात आज आपके प्रतेक कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी धर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भी आज आपको प्राप्त होगा नई योजना और विचारधरा की नवीनता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभी रूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसन चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई यो और संतानों के मामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यात्मिक्ता आपको सांती का अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्सा कार्य छेत्र के सवी काम सफल होंगे अटके हुए कार्य आज पूर्ण हो सकते हैं गिरहें एम शंतान संबंदित सुब समाचार मिलेंगे विध्यारती मोज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फल सफलता के रूप में भी मिलेगा दोस्तों बात कर लेते ह आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तों आज का समय आपके लिए काफी उतार चलाव से भरा रहने के बावजूद भी काफी अच्छा रहने वारा है मुस्किल हालात से बचने के लिए आपको एक अच्छी बजट योजना तैयार करनी चाहिए और उस पर अ अंसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैंसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आप को पच्चताना ना पड़े साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर त्रालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिना भग्य और सुख की प्राप्ति असंभव है साथि साथ कि रोध पर नियंतन एम वानी पर आज आपको सेयम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग, पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथि साथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर्मिक कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल जाने के लिए किसी की सला आप अवश्च चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सकते हैं यात्राओं को भी आज आप टालें आप के लिए अच्छा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली है दोस्तों प्रेम संबंदों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत्य जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वह भी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपन आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती है रोमांटिक आकर्शन की आज संभावना है मनोरंजन के लिए आज आप उनके साथ सिनेमा देखने जा सकते हैं और लंच वे डिनर भी आप साथ करेंगे दोनों के बीच कोई तोफो का भी आज आदान प्रदान होगा दोस्तो आज का आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेबार की आज अधिकता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवसाय में और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचय करने का भी प्रत्न सफल हो सकता है साथ आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका अच्छा लाब आपको प्राप्त हो सकता है जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे विध्यार्तियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है। और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें। तनाव को दूर करने के लिए अपनी जीवन सैली में थोड़ा बदलाव लाएं। इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें। और अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रो अपने की गोलिया बना कर खिलाएं। और मनीमन भगवान शुरदेव का आप इस मरण करते रहें। जा दोस्तो ऐसा करने से भगवान शुरदेव बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशाने चल रही हैं। समस्त दिल से कमेंट स्बोक्स में जै सुरदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।